हरे कृष्णा, राधे राधे। तो भक्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे दीपक के बारे में बताने वाली हूँ जिसे जलाने के फ़ायदे तो अनेकों हैं, लेकिन उसका सही तरीका क्या होता है, ये हमें किस दिन जलाना चाहिए और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो इस दीपक में हमें ज़रूर से डालनी चाहिए। तो मैं बात कर रही हूँ lakshmi deepak की। lakshmi deepak हमें किस दिन जलाना है और लक्ष्मी जी की चाहना हर किसी को होती है। हर कोई चाहता है कि हमारे घर में स्थायी लक्ष्मी का वास रहे। तो कुछ छोटे-छोटे से कार्य होते हैं जिन्हें कि अगर हम करते रहते हैं तो माता लक्ष्मी हमारे घर को छोड़कर कहीं नहीं जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होती हैं। तो मैं बात कर रही हूँ lakshmi deepak की। तो देखिए, वैसे तो lakshmi deepak जो है धनतेरस से शुरू करके दीपावली, धनतेरस जो होता है उधर शुरू करके और पूरी साल फिर नियम से हमें जलाना होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप बीच में कभी भी शुरू करना चाहते हैं तो आप अक्षय तृतीया जैसी अभी निकल के गई है तो आप अक्षय तृतीया से ये दीपक जलाना शुरू कर सकते थे। लेकिन अगर आपका फिर भी रह गया है तो आप क्या करेंगे, शुक्ल पक्ष का जो भी पहला शुक्रवार पड़ेगा उस दिन से आप ये दीपक जलाना शुरू करें, ठीक है। आप ये दीपक अपने घर के मुख्य द्वार पर भी जला सकते हैं, अपने घर के मंदिर में भी जला सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप घर के मुख्य द्वार पर जला रहे हैं तो आप क्या करेंगे, वहाँ पर थोड़ा सा हल्दी से आप पहले लीप लें उस जगह को साफ़ करके, फिर उस पर स्वास्तिक बनाएंगे आप कुमकुम से। तो यहाँ पर मैं प्लेट में ही रख के दिखा रही हूँ आपको। तो पहले मैंने हल्दी से प्लेट को अच्छे से रंग लिया है, उसके बाद मैंने बीच में बनाया है स्वास्तिक, और स्वास्तिक बनाने के बाद उस पर डाले हैं थोड़े से अक्षत, ठीक है। और इसके बाद हम बनाएंगे कलाबे की बाती, क्योंकि माता लक्ष्मी को कलाबे की बाती, लाल बाती बहुत प्रिय होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पर कलाबे की बाती बना रहे हैं। अच्छा, कई सारी जगह ना चार मुखी दिया भी जलाया जाता है, यानी कि चार बाती लगा, दो बाती लगाई जाती हैं क्रॉस करके, तो वो चार बाती हो गई ना इस तरह से, तो ऐसे भी जलाते हैं। लेकिन मैं आपको सिंगल बाती से ही दिया जलाना बता रही हूँ और बहुत ही सरल तरीके से बता रही हूँ। और फ्रेंड्स, आप ये करेंगे तो आप खुद से फ़र्क भी देखेंगे कि कितनी बदलाव आ रहे हैं जीवन में, ठीक है। तो देखिए, हमने यहाँ पर दिए में वो लाल कलाबे की बाती रख ली है। और आप दिया ना मिट्टी का भी ले सकते हैं या किसी भी धातु का आप ले सकते हैं। बस आपको ध्यान ये रखना है कि माता लक्ष्मी का जो दीपक हम जलाते हैं ना, उसको हमें घी से ही जलाना चाहिए। और अगर घी अवेलेबल नहीं है किसी कारणवश तो आप क्या करेंगे, तिल के तेल से भी जला सकते हैं, ठीक है। लेकिन सरसों के तेल का दिया माता लक्ष्मी के सामने नहीं जलाया जाता, ठीक है। आप इस बात का ध्यान रखें। अब हमने इसमें घी डाल लिया है और अब हम इसमें हल्दी से इस तरह से हल्दी कुमकुम थोड़ा सा हम इस तरह से डाल रहे हैं। और सबसे पहले अब हम करेंगे दिया प्रज्वलित, ठीक है। और दिया प्रज्वलित करने के बाद हमें कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें ज़रूर इस दिए में डालनी चाहिए।
तो देखिए यहाँ पर दिया हमने जला लिया है। अब अगर आपके पास पीली कौड़ी है तो आप वो डाल सकते हैं। अगर आपके पास कमलगट्टा है तो आप कमलगट्टे का बीज आप डाल सकते हैं, ठीक है। या फिर आप हरी इलायची, यहाँ पर देखिए मैं हरी इलायची डाल रही हूँ जो कि माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है और सबके घर में आसानी से मिल भी जाती हैं ये चीज़ें। और यहाँ पर लिए हैं मैंने दो मिश्री के दाने। अगर आपके पास मिश्री ना हो तो आप जो है थोड़ा सा बताशा ले लें, उसको क्रश करके डाल लें, या फिर आप थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन बताशा या मिश्री इनमें से कोई चीज़ आप डालेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। उसके बाद हम इस प्लेट को अच्छे से फूलों से सजा लेंगे और आप चाहें तो गुलाब की पंखुड़ियाँ भी आप दिया दिए के अंदर डाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें ना माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती हैं। तो बस इस तरह से हमने अपना दिया अच्छे से सजा लिया है, जो प्लेट है दिए की। और अब हम जलाएंगे धूप, क्योंकि ये दिया चाहे हम घर के मंदिर में जला रहे हैं या फिर मुख्य द्वार पर, तो वहाँ पर खुशबू तो होनी चाहिए, ठीक है। माता लक्ष्मी को अच्छी खुशबू बहुत पसंद होती है। तो हम यहाँ पर धूप जला लेंगे, दिया जला लेंगे और इसको हम जो है जलने देंगे। अगर आप घर के मंदिर में ये दिया जला रहे हैं तो आप वहाँ पर बैठ के लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप कर सकते हैं, कोई भी आप लक्ष्मी जी की स्तुति पढ़ सकते हैं, लक्ष्मी चालीसा पढ़ सकते हैं, कोई भी आप पाठ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर घर के मुख्य द्वार पर जला रहे हैं तो या तो संध्या के समय आप जलाएंगे या फिर सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जलाएंगे, ठीक है। और इस तरह से हाथ में थोड़ा सा जल लेके और हम दिए को ठंडा करके दिए को प्रणाम कर लेंगे। तो ये होता है बहुत ही सरल विधि से लक्ष्मी जी का दिया जलाना, और इस दिए से लक्ष्मी माता बहुत प्रसन्न होती हैं। अच्छा, आपको कोशिश ये करनी है कि जो दिए की बाती का मुख है वो उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए या फिर पूरब दिशा की तरफ, ठीक है। ऐसा करना बहुत शुभ होता है। दिया जलाने के बाद आप माता लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि हे माँ लक्ष्मी, आप विष्णु भगवान के साथ, गणेश भगवान के साथ मेरे घर में सदैव सदैव के लिए आप स्थायी वास करें, मेरे घर का सदैव कल्याण करें, मंगल करें, ऐसी प्रार्थना करें। और देखिएगा आपकी जो भी मनोकामना है आप वो बोलते हुए इस दिए को आप हर शुक्रवार जलाएं, फिर आप अपने जीवन में चमत्कार स्वयं देखेंगे।